असलाम वालेकुम रह्मातुलाहिव वरकातू यह यह यूव चार्षीट का तीसरा पार्ट देख रहे हैं और हम जो है तो बिरिव फैक्ट्स ऑफ केस दिख रहे थे शॉट में जो तो पुरे चार्षीट के स्टडी जो इसमें दी गई है इसमें जो फैरिस्त के 16 उन्वाना थे उन 16 उन्वाना में से हम जो तो अब तक के 7 उन्वान कवर कर चुके हैं अब हम आज जो है तो चलते हैं आठ हो एंवान की तरफ अब आठ हो नवान पेज नंबर 28 पर है यह आया है क्या है आठ वन देखते हैं न्याय सहयक विज्ञानिक प्रयोक शाले करें पाठोले लिया हार्डिक्स बापत जो हार्डिक्स इन लोगों को मिली है वो फोरेंसिक लेबोरेटरी को दी गई है उसके तालुक से बारे में क्या लिका है एड़ पॉइंट वन में लिका है दिनांक 24 दहादो नाजार अठ्रा रोजी आरोपीन चा कारेल है जड़ती दर्मियान आरोपीन कंपणी चे मुंबई कारेल है तो इससे पहली बात में बता दो बार वार चुकी तीसरी बार इसका जिक्रूब है कि जांच के दौरान जो है जांच के लिए इसको पंच नामा कर दिया गया और उसे कालीना के फोरेंसिक लेवर्टर में भेजा गया है एड़ पॉइंट टू में भी लिखा गया है कि हैधराबाद में जब पंच नामा किया गया तो वहां भी तीन सोरी चार हार्डिस निकाले यह पीछ उसके डिटेल से पंचन्नों के बीच में एड़ पॉइंट फॉर में क्या लिखा है कि सदर्च सर्व हार्ड डिस्क विशलेशन करिता जावा करमांग को कि दोनाजार एक्षी सत्यनु प्रोपो नी आगुश्या काक्षियो नौ अट्रा जिनांग सब्विस अकरा दोनाजार अट्रा नुए नियास आयो गिरिम कालीना ये थे पाटवीना तालिया आये तक हाँ इसमें भी यह लिखा है कि यह जो चार टीवी की हड़ी जो हैदराबाद और वन टीवी की मुंबई से मिले इसे जिए तो कालीना हमें भेजा गया फोरेंसिक लेबरेटरे में और जब उसकी रिपोर्ट आएगी अभी मिली नहीं है तो रिपोर्ट को जोड़ दिया ज आएगा इसकी डिटेल्स आना बाकिए यह हो गया हमारा आठों पॉइंट कंप्लेट अब हम नवह पॉइंट शुरू करते हैं जब आप नोदून घित लेले साक्षी दारणन दिलेले पुरावया चा सावराश जिन गवाहों के बयान लिए गए थे उन गवाहों के जरीए पेश किये गए पुरावय काकजात के बारे में मालूम आता है हिरा गुरूप ऑफ कंपनीज चे सर्व सर्व शिरीमती नहुरा शेक असलिया चे दसेश मुंबई ये थिल मार्केडिंग एक्जिगेट्व शिरी सलिम अंसारी यांचे कार्याले मुगल बिल्डिंग पहला पाइधुनी मुंबई ये थे असलिया चे निश्पन होते इसमें जो तो नहुरा शेक जो तो सरो सरो मतलब वन मैं शो थी और उसका जो ऑफिस मार्केड इंजिगेट्व सलिम अंसारी का वो पाइधुनी में था सदर कारेले तुन मेसर हीरा गुरूप ओफ कंपनीज मदे गुंतावनुक करने करिता गुंतावनुक दार शोधने कंपने चे योजनी चे योजने मदे गुंतावनुक करने करिता गुंतावनुक दारना माहीत देवन खाली तक्ते नमोद गुंतावनुक योजने मदे गु लिख रहे है कि जो इन्वेस्टर गुंतनुदार आते थे जो भी क्लाइंट कस्टमर आते थे यह उन लोगों को कुछ पॉंफ्लेट अगरत देते थे उसमें जो तीनों इसकी मैं हिरा गोल्ड की वह हम सभी जानते यह चार्ट में दिया कि उन तीनों कमपनीस गुंतनुदारं कड़ून रक्कम घ्यून सदर रक्कम कमपनीच वयोसाय करीता मंजे सोने टेक्स्टाइल तसेच फूड एटम वयोसाय करीता वापर करीत असलियाचे गुंतनुदारना सांगीतले जात असे तसे ज़े गुंतोंग दारा ना असे देखिल सांग्लयाथ येत असे की कपनी नमूद व्युर्षायाद आलेलेगे फायदा हागुंतोंग दायना कंपनी ने 40 शाथ या प्रमानात विभादाग जातों वरिल प्रमाने नमूद योजने अमदे गुंतावनु केलिया नमूद कमपणी करोणों योजने अनुसार अंदाजे तीन टक्के फायदा मिलतो त्याज प्रमाने हिरा गुरूप अफ कमपणी मार्की चा घाना दुबै वो इतर मुस्लिम देशा मदे सोन्याची दुकाने टे गुंतावनु की वार महिना एक टक्का कमिशन मड़ाता है इसमें बहुत इंपोर्टन प्वेंट है इसमें यह बतायागा कि जो इन्वस्टर से पैसा लिया जाता था उन्हें ऐसा कहा जाता था कि इनका पैसा जो तो सोना डेक्स्टाइल बूर्ड एटम इन सभी कारोबार इन्वस्टमेंट किया जाता है और 40 60 पर जो तो इनको प्रॉफिट दिया जाता है और तक्रिबन महिना का जो तो तीन पर्षन मुनाफ़ा जो तो हिरा गोल्ड में मिलता है गोल्ड एक्जिम लिमेंटेट जो कमपनी उसका बता है इसी तरह से कमपनी जो तो घाना उखाने है टेक्स्टाइल मेल है फूड मॉल्स है इसमें बहुत इंपोर्टन पॉइंट देखिए यहां पर यहां पर लिखा है कमपनी की मिल्कियत जो तो घाना दुबई और दूसरे मुस्लिन देशों में अभी-अभी पिछले अफ़ते नोहिरा शेक ने सीसी से कहे घाना से जो कोई सकी तिजारत नहीं होती दी स लोक बोलते हैं का पॉनजी था चावित नहीं हिंबोर जो हो रही है इसमें बड़त जुड़ बोला गया अके पहले कहा गया था कि घाना सोना खरीते है और handler में इनके भायनात में भी है नोिजैसर शेक के पुराने वीडियों में नेकिन अब वोग खुद कबोल चुकी है कि ये लोग घाना से सोना नहीं खरीते थे तो इसका मतलब यह कि यह पैमाइब बॉन्जी एक पूरूफ मिल बहुत सारे पूरूफ इस तरह से मिल चुकें लेकिन जिनने नहीं मानना है वो कभी भी नहीं मानेंगे यह फूंजी आगे बढ़ते हैं वक्तों ज्यादा जाय हो रहा है कि तसे इसी के साथ जो तो मार्केड एक्जिकेटु जो सलीम अंसारी है उसको जो तो एक परसंड कमिशन मिलता था त्याज प्रमाने सलीम अंसारी यांचे मार्फत नमुत कंपानी चे योजने मंदे गुंतों नुक करने चे प्रमान हीरा अंदाजे डाई ते तीन अलिश ते तीन कोटी परियंद होते देते हैं मदे हीरा गोल्ड मदे अंदाजे देड़ कोटी टेक्स्टाइल मदे 17 लाग फुडएक्स मदे 30 लाग परिंद रकम जमा होते हैं इसके मुताबिक जो तो सलीम अंसारी की जो इसकीन थी मतलब इसमें जो इन्वेस्ट करने वाले का जो प्रमान है मतलब अंदाजन जो तो धाई से तीन करोड रुपिया जो तो हर महीना जमा होता था है सलीम अंसारी इतना इंवेस्मेंट करवा था एक अंदाज रकम बताए गई उसमें तकरिबन देड़ करोड सर्फ से जादा जो तो हीरा टेक्स्टाइल में आता था और सतर लाग जो तो फूडएक्स मे से सलीम अंसारी आज त्रित मुंबई में सलीम अंसारी के अन्डर में उसके तहत उसके मा तहत जो तो पक्चिस मिम्बर थे डियसे वगरण जोते हैं और उन सभी के जरीय से जो तो 10,117 को जमा किया गया 10,17 इंविस्टर मीने हैं ये सिर्फ वो सलीमानसारी के बाद करीने मुंबई मी आँ दूसरी और बिग बहुत सारें ड्रेंसलें societ चिर्फ दस हजार एकसो सत्रह इंविस्टर नहीं ध्यान में कि ट्याश्च प्रमाने गुंतों नुग दार यांची परताविया ची रखम में मैं देखो ऐसा बताया कि मैं 2018 तक जो तो सभी को अमॉंड मिलती दे लेकिन एप्रिल 2018 के बाद का जो मुनाफ़ है वो मिलना बंध हो गया था नहीं मिला था इसका बो है यह हमने पहला फर्स्ट पार्ट पड़े अब यह भी पार्ट क्या है साक्षिदार तौनुक दार यांचा जबाबातून निश्पन जाल्याची बावी जो इन्विस्टर है गवा इन्विस्टर जो गवा बने उनका जो बयान लिया गया है उनकी इन्फोर्मेशन यहां पर दिगी है साक् इतिल श्रीमादी नहुराशेक हाँ वाई देखिए इसमें भी वही सब बाते हैं कि उन्हें मार्केशन जो तो यह इन्विस्टर को पकड़ कर और मिल कर जो यही बात बताते हैं कि हैदराबाद में नहुराशेक की कंपणी है यह तीन चार कंपणी हो नाम भी लिखा गया ह पाद इसके बात जो तो इनकी दूब़ाई शाञा सौधी आरभिया घाना और दूसरे international बाजार में खरीदी बिकरी करते हैं उसमें सोने की खरीदी बिकरी करते हैं गार्मेंट एलेक्ट्रिकल गार्मेंट टेक्स्टाइलेक्ट्रोनिक्स है और जो तो दिगर कारोबार जो इनका हीरा ग्रूप ऑफ कमपनी सिर्फ मुस्लिम लोगों के लिए दोजार आठ से जो तो मुक्तलिफ इसकी में चला रही है और पब्लिक से पैसा लेकर जो तो एजन्ट के थूरू जो तो जम्म करते हैं इसलाम धर्मा मदेव्याज देने घ्याणयास मानितन असलाने कंपनी गुंतों नुक दरनना गुंतों की वरी लुएज ना देता लेकिन इनका कारोबार का आज तक कोई प्रूफ नहीं मिला है लेगल और सही प्रूफ प्रूफ नहीं प्रूफ नहीं मिला है ना इनकी रियल बैलेंश चीड आज तक किसी ने बताया है कि कितना जमौत था कितना इन लोग कारोबार करते थे तो और नहुरेज शेक ने विच्छों के अब कबूल कर चुकी है इस इन्शाला और भी बहुत सारे बाते वह कबूल करेगी इन्फोर इन्फोर्स्मेंट डिरॉक्ट्रेड जब दुबाई जाएगी घाना जाएगी और साओधी अरबिया जाएगी वहाँ पर तैकिकात करेगी तो वहाँ पर सभी चीजों का खुलासा हो जाएगा तो इसका मतलब इनका कोई कारोबार जब था ही नहीं तो यह पैसे पर पैसा देते थे पैसे जो आते थे नए इंवस्टकों को पुराना पैसे पुराने इंवस्टकों देते थे मतलब सूध हो गया और यहां पार गया को स्रेड़ क्या क्या हैं कि हम अम्हारीी कंपणी जो तो इंट्रेस्फ्री और गर theor कर नाफ़ा और दिश्वूद नहीं देती थी तो इससे भी जो पॉन्जी साबिद होती है कि यह पैसे बर पैसा दिये जाता था और कोई कारोबार नहीं था अगर कारोबार वाक्य में रियल होता तो आज चालू होता सब तरफ दिखा होता और कंपणी भी चली होती चलती रहती थी बहले आगे देखते हैं यह पेज नंबर 30 है इसमें भी जो तो देखिए यह सब इसकी में हैं जो इनके एजन्ड और मार्कण एक्जिक्ट बताते थे हिरा गोल्ड की स्की में टेक्स्टाइल की स्की में फूडएक स्की में कितना इन्वेस करो कितना मुनाफा मिले हो सब अब नीचे क्या लिखाए त्याज प्रमाने वरिल गुंतों नुग यूजन अंतरगत वैत की उप्चार विवा वहाज उम्रा या कारना होसा हो गुंतो सब्सक्राइब यूजन अगर किसी को इलाज कराना है यह फिर शादी है यह फिर हजी अंगरा के लिए जाना है तो ऐसे वक्ट में जेतों इमर्जेंसी वड्रोल यह लोग देते थे लोकिन प्रियर्ड में अगर है भी पैसा तो 45 दिन गंदर यह लोग पैसा इन्वेस्टर को निकाल कर देते थे नमूद आरोपीद वित्यु संस्ता चालकाने मार्केड इसगेट उएजन्ट्स याननी आरोपी वित्यु संस्ता मदे गुन्तोंनू दराननी गुन्तोंनू कन्ये करितों उप्रोक्तु नमूद प्रमाने विविद यूजना तया केलिया सदर्युुजना मदे गुन्तोंनू केलिया शादिक लावाचे अमिज गुन्तोंनू दरनना दाकवेड आरोपीजा От्यु एँड हे लोग जो तो इन्वेस्टर को ज़ादा मुनाफ़्ा कालाच ions बिकाब देखा कर आताक loyalके देहो इन्वेस्टमेंट जमा करते थे और हिंदुस्तान के मुक्तलिक रियासतों और शेहरों में ओफिस खोल कर जो तो इन्वेस्टमेंट इन्हों ने जमा किया जादा मुनाफिकल आलज दिखा कर गुर्णग इल्यां तो प्रस्तु गुन्यातारविकंपणी काम करना रहे पांच करमोचारी उफेस्पनुवास ते मियारी जब को पीछे जिस हमने गवाहों की लिस्ट देखी तो उसमें कमपनी के कर्म पांच कर्मोचारी और जो इन्वेस्टरों को फसाया गया जो कंप्लेंड उसमें 25 जो इन्वेस्टर है उन लोगों ने जो तो इस्टेटमेंट दिया है गवाह और अपना बयान लिखाया है और उन्हों तो यह कमपनी में मुक्तलिफ इसक्रियों के जादा मुनाफ़ा देने के बदले जो तो यह लोग मुनाफ़ा के बदले में इन्वेस्टमेंट कराते दे बरभा और आखिर में जब इनको पैसा मिलना बंद हो गया कमपनी की जानिब से इनको ऐसा लगा कि अब उनके साथ ध पांच यह कमपनी के वरकर और जो 25 इन्वेस्टर के जो बयानात के लंब बंद हुए यह फाइल नंबर तीन में इस चार्शीट के साथ जोड़ा गया है यह हो गए 9 पॉइंट्स हमें जो टोटल सूला पॉइंट्स देखने इसका आगे का जो दसवा पॉइंट है इसका आगे की वेडियो में पार्ट फॉर में जो तो पेश करूंगा तब तक के लिए असलाम वालेकुम